नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरी दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बहुत ही महतोपूर्ण जानकारी ले करके आज कल की लाइफ ऐसी हो गई है कि सभी चाहते हैं कि हम बहुत ही फिट और आकरशक दिखें आकरशक दिखने के लिए सबसे जरूरी है कि आपकी बॉड़ी में प्रोटीन्स और विटामिन्स की कमी नहोँ आप केवल और केवल जीम करके अपनी बॉड़ी को फिट नहीं बना सकते हैं इसके लिए आपका खान पान बढ़िया होना बहुत जरूरी है क्योंकि जीम से आप बॉड़ी में कट सला सकते हैं लेकिन प्रोटीन एनरजी जो बॉड़ी को चाहिए होगी वो आपको खादे पदार्थों से आएगी इसलिए आपके खाने में क्या क्या शामिल होना चाहिए ये बहुत जानना जरूरी है आपके लिए क्योंकि आप कितना भी एक्सरसाइज कर लें जीम कर लें जब तक आप सही डाइट नहीं लेगे आपको कोई फायदा नहीं होगा इसलिए आज हम आप सभी के लिए लेकर के ऐसी अवश्रधियां या फिर ऐसे खाद्य पदार्थों से जुड़ी होई जानकारियां लाएं हैं जिन में की प्रोटीन की मात्रा और विटामिन्स की मात्रा खास करके बोडी विरिडिंग के लिए सबसे अच्छी होती हैं आप अगर बोडी बनाना चाहते हैं तो जिम के बाद इन चीजों का सेवन आवश्य करें जिम से क्या होता है कि आपकी बोडी से एनर्जी निकलती है और आपकी मसल्स मजबूत होती हैं और मसल्स में कर्स आते हैं लेकिन जब बोडी में कुछ रहेगा तो ही वो कर्स अच्छ कोलेस्ट्रोल और मांस की कुरूरता से मुक्त उच्च गुणवत्ता वाला प्रोटीन चाहते हैं ऐसा हम इसलिए बता रहे हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं वो मांसाहारी नहीं होते हैं तो उनके लिए सबसे ये अच्छी चीज़े हैं और सबसे लजीज यानि की स्वादि होता है इसके साथ साथ प्रोटीन भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है इसमें इसमें प्रोटीन के मात्रा एक कप में 32 ग्राम होती है यानि कि आप अगर पनीर का सेवन करते हैं तो आपके हड़ियां मजबूत होंगी इसके साथ साथ आपकी मसल्स भी बहद मजबूत हों क्योंकि आपकी बॉडी में भरपूर एनरजी होती है और जब आप इसको digest करते हैं इसके बाद exercise करते हैं तो आपकी बॉडी में cuts भी अच्छे आते हैं आप स्वस्त भी रहते हैं इसके आलावा बिंस भी एक प्रोटीन का बिहधी महतोपूर्ण शुरोत है बिंस चाहें काली या चितकवरी, राजमा की शकल में हो या फिर चने की, ये सस्ती भी होती है, पकाने में आसान भी और प्रोटीन से भरपूर भी, अपनी इक्छा के अनुसार आप बिंस को रोटी या फिर चावल के साथ सलाद में या सूप में डाल करके खा सकते हैं, इससे आपको भरपूर म मातरा में प्रोटीन मिलेगा जिससे आपकी बोडी बन जाएगी, इसके अलावा अगर आप अपनी बोडी को बनाना चाहते हैं, तो आपको डालों का सेवन जरूर करना चाहिए, डाल दुनिया भर में पसंद किया जाता है, आप इसको स्वादिष्ट सूप की शकल में या चावल के उपर डाल कर प्याज और गाजर के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, प्रतेक सर्विंग में 12 ग्राम प्रोटीन की एक भारी मातरा होती है, इसके अलावा सोया बीन के चंक्स और वेजी वर्गरों से लेकर शाकाहारी शामी, कबाब तक शाकाहारी मुह में पानी भर दे इन शाकाहारी मीटों में प्रोटीन भी भारी मातरा में मिलती है, इन से जल्दी और आसानी के साथ सेंडवीच, बार्वेक्यू और ऐसे स्नेक्स बनाए जा सकते हैं, जो आपके अधिकतर मानसाहारी मित्रों को खुश कर देंगे, क्योंकि आप साकाहारी हैं और मानसाहारी तलने के लिए बार्वेक्यू सोंस के साथ बेक करने के लिए या गी या ग्रील पर भुनने के लिए प्रियोग किया जा सकता है, आप इसे अपने पसंदीदा मेनिरेशन या मसालों में लपेट सकते हैं, दिल को मुह लेने वाले आहार तयार करने के लिए सक्त या अपनी बोडी बनाना चाहते हैं तो मौफली का मक्षन हमेशा ही एक अच्छा स्नेक माना जाता है और मेवे तो इससे भी ज्यादा फायदे मंद होते हैं अपने सुभा के नास्ते की सिरियल, सलाद और तले हुए भोजनों में अखरोट, बादाम, काजु जैसे मेवों को डाल कर आप प्रोटीन से भर पूरे स्नेक्स बना सकते हैं और चाहें तो इन्हें मर्तबान से सीधे निकाल कर भी खा सकते हैं लेकिन ध्यान रखे की सुभा ही हम क्यों बोलते हैं इनका सिवन करने के लिए क्योंकि रात भर जब आप सोय हुए होते हैं खाना खाने के बाद तो सबसे ज्यादा पेट की सभ़ाई सुभा-सुभा हो जाती है और उस वक्त जो भी चीज़ें आप खाते हैं वो आपकी जब भी इन हैवी चीजों का सिवन करना हो तो सुबह में करें ज़्यादा भेतर होता है। इसके साथ साथ आप प्रोटीन के लिए सोया के दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल सुबह की सीरियल या स्मूथी में बहुत अच्छा होता है। इसमें गाय के दूध जितना प्रोटीन होता है परन्तु कोलेस्टरोल और जानवरों के प्रतिक्रूरता इसका हिस्सा नहीं होते हैं। आप इसे अलग-अलग फ्लेवर जैसे की मलाईदार, वेनिला या चोकलेट में प्रियोग कर सकते हैं। इसके अलावा आप दूध का सेवन भी कर सकते हैं बोडी में प्रोटीन पाने के लिए। इसके बिमारियों को शरीर से बचाता है, दूध कमजोर शरीर को शक्ती देता है। इसके साथ-साथ आप काबली चैने का भी प्रियोग कर सकते हैं। में अमीनो एसीड लीसिन की कमी होती है जबकि छोले में प्रचूर मातरा में लीसिन होती है इसके अलावा दही में भी केलशियम और प्रोटीन दोनों भरपूर मातरा में होते हैं दही में केलोरी कम होती है इसमें प्रोटीन की मातरा एक कप में 17 ग्राम होती है रोज दही के इस्तिमाल से शरीर ठीक और निरोग रहता है दही इंसान की उम्र को बढ़ाती है दही से बनने वाला छांस तो सबसे ज़्यादा पौश्टिक होता है यानि कि उसके बाद आप जो भी खाते हैं वो आपके शरीर में लगता भी है हम इतने ज़्यादा आपको इसलिए बता रह है तो लेकिन उसका सप्लिमेंट मालों कि आपके पास नहीं उपलब्ध हो पा रही है यह चीजें बहुत ज्यादा कोश्टली भी होता है पनीर और आपको बादाम भी मालीजे हर रोज नहीं ले सकते हैं हर लोग effort नहीं कर सकते हैं तो इसलिए हम उसके optional चीज़ों को भी आ मूंग दाल से प्रोटीन बहुत अच्छी मातरा में मिलती है आयरुवेद में मूंग की दाल को कई बिमारियों को खत्म कर देने वाली और शदी कहा गया है यह शरीर को कफ वात और बुखार से बचाती है यदि किसी को खाना नहीं पचता है तो उसे छिलके वाली मूंग की दाल का सेवन करना चाहिए अंकूरित साबुत मूंग का सेवन करना तो शदीर के लिए बेहदलाब दायक होता है इसके साथ साथ आप ओट्स ले सकते हैं ओट्स में फैट कम और प्रोटीन ज्यादा मातरा में होता है इसमें प्रोटीन की मातरा 100 ग्राम में 17 ग्राम होता है में फैट नक के बराबर होता है इसलिए वजन कम करने के इच्छुक लोगों के लिए उट्स एक बहतरीन breakfast है क्योंकि अभी तक जो हम पनीर वगेरा बताए ये तो उन लोगों के लिए है जिनकी साथ है भी डाइट नहीं लेते हैं जैसा कि आपके बोड़ी में फैट ज्यादा हो गया है तो आप प्रोटीन यूगते ये उबले हुए राजमा में इतनी मातरा पाई जाती है इसके साथ साथ आप मसूर धाल का प्रयोग कर सकते हैं वो भी नहीं है आपके पास तक कद्दू के बीजों का प्रयोग कर सकते हैं इसके अलावा प्रोटीन का एक मुख्य सुरोथ है कद्दू के बीज कद्दू के पीज में अंडे से दोगना प्रोटीन ज्यादा होता है प्रोटीन के साथ साथ इसमें आयरन और जिंक भी अच्छे मातरा में होती है इसमें प्रोटीन की मातरा एक कप में फेल्व ग्राम होती है इसके साथ साथ आप सेम का प्रयोग कर सकते हैं सेम को फली भी कहा जाता है इस में प्रोटीन और केलशियम की सबसे ज़्यादा मात्रा रहती है यह पेट साफ करने के साथ साथ पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाती है सेम शरीर को ताकत देती है यह शरीर के अंदर की गंदगी को साफ बनाने का काम करती है आखों के रोशनी को बढ़ाने में सेम एक कारग करें अगर आप बॉडी बिल्डिंग करना चाहते हैं तो पनीर लें इसके अलावा बादाम लें लेकिन जो सबजी आप खाते हैं उसमें सेम का प्रयोग करें या फिर कद्दू के बीजों का प्रयोग करें डाल खा रहें अगर तो आप उसमें मूं की दाल का प्रयोग करें जिसकी वज़े से आपकी बोडी को बिल्ड होने में ज्यादा आसानी होगी इसके अलावा हमारे शरीर के हड्डियों को मजबूत बनाता है जो भी प्रोटीन योगत आहार होता है वो शरीर का वजन कम करने में भी मदद करता है ये क्योंकि unnecessarily fat आपकी बोडी पर नहीं रह जाता है इसलिए आपके muscles मजबूत हो जाती है इसके अलावा आप स्वस्तर रहते हैं आप जिम करते हैं तो आपके blood pressure को भी एक control रखता है जिम जाने वाले लोगों के लिए protein लेना तो बहुत जरूरी होता है इसलिए हमने आपको ये इतने जो आहार बताएं ये protein से युक्त थे ताकि आप अपनी body को सही धंग से बना सकें आपके हड्या मजबूत हों और रक्त कोशिकाएं बनती रहें जिससे आपको body building में मदद मिले तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए दोस्तों अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों